Navratri Kanya Pujan में कन्या को उपहार में दे ये चीजें, कंगाल व्यक्ति भी हो जाएगा धनवान। नमस्कार प्रिय भक्तों, जय Maa दुर्गा, जय माता रानी। Maa दुर्गा का आशीर्वाद आप सभी पर बना रहे। नवरात्रि में Kanya Pujan के समय कन्याओं को दे दे ये चीजें, Maa दुर्गा की कृपा से हो जाओगे मालामाल, पूरे जीवन भर रहेगा घर में सुख समृद्धि का वास। प्रिय भक्तों, हिंदू धर्म में नवरात्रि का विशेष महत्व माना जाता है। नवरात्रि की अष्टमी तिथि और नवमी तिथि के दिन Kanya Pujan किया जाता है। नवरात्रि कन्या भोजन में 12 वर्ष से कम आयु की लड़कियों को माता का स्वरूप मानकर भोजन के लिए आमंत्रित किया जाता है। मान्यता है कि यदि कन्या भोज में आई लड़कियों के चेहरे पर प्रसन्नता और संतोष का भाव दिखाई दिया तो मानो माता प्रसन्न हो गई है। नवरात्रि की अष्टमी और नवमी तिथि पर माता के भक्त Kanya Pujan करते हैं। माना जाता है कि कन्याओं का पूजन करने से माता का आशीर्वाद भक्तों को प्राप्त होता है। भारत में कई जगह Kanya Pujan नवरात्रि की अष्टमी तिथि के दिन होता है, वहीं कहीं-कहीं नवमी तिथि के दिन भी Kanya Pujan किया जाता है। हिंदू पंचांगों में हर साल नवरात्रि 4 बार मनाई जाती है, जिसमें एक नवरात्रि शरद ऋतु में मनाई जाती है, जिसे शारदीय नवरात्रि कहते हैं। वहीं दूसरी चैत्र के महीने में मनाई जाती है, जिसे चैत्र नवरात्रि कहते हैं। इस बार की शारदीय नवरात्रि 3 अक्टूबर गुरुवार से शुरू हुई थी। नवरात्रि का यह पर्व हिंदू धर्म में बड़ा ही विशेष माना जाता है। नवरात्रि का यह पावन पर्व 9 दिनों तक चलता है। इन 9 दिनों तक मां के 9 रूपों की पूजा की जाती है। मान्यता है कि नवरात्रि के दिनों में माता रानी पृथ्वी पर निवास करती है और अपने भक्तों की पूजा स्वीकार करती है और उन्हें अपना आशीर्वाद प्रदान करती है। नवरात्रि के समय माता के साधक या भक्त 9 दिनों तक व्रत उपवास रखते हैं और माता की भक्ति में लीन रहते हैं। 9 दिनों के व्रत उपवास के बाद अष्टमी और नवमी के दिन कन्याओं का पूजन कर भोजन कराया जाता है। कन्या भोज में 9 कन्याओं के साथ एक बालक को भोजन कराते हैं। जहां 9 कन्याओं को देवी के 9 रूप तो बालक को हनुमान जी का रूप माना जाता है।
मान्यता है कि नवरात्रि के व्रत का फल तभी मिलता है जब अष्टमी और नवमी तिथि पर विधि विधान से और श्रद्धा पूर्वक कन्या को भोजन कराया जाता है। नवरात्र में माता रानी को खुश करने के लिए लोग कन्याओं को डोट भोजन कराते हैं। भोजन कराने के साथ कन्याओं को भेंट में कुछ उपहार देने की परंपरा बरसों से चली आ रही है। मान्यता है नवरात्र में मां भवानी इन छोटी कन्याओं के रूप में आशीर्वाद देने आपके घर आती हैं। इन कन्याओं को आदर के साथ घर बुलाना चाहिए और इन्हें सम्मान के साथ भोजन कराकर भेंट देनी चाहिए। अगर आप नवरात्रि में कन्या पूजन के समय कन्याओं को श्रद्धा पूर्वक अपने घर पर बुलाते हो और उनको विधि पूर्वक भोजन कराते हो तो आपको मां दुर्गा की विशेष कृपया प्राप्त होती है और जीवन में कभी भी किसी भी समस्या का सामना नहीं करना पड़ता है। साथ ही आपके जो बिगड़े हुए कार्य होते हैं वह भी मां दुर्गा की कृपया से पूर्ण हो जाते हैं और आपको हर कार्य में सफलता हासिल होती है। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि इस साल 2024 की अष्टमी और नवमी तिथि कब है, कन्या पूजन करने का शुभ मुहूर्त क्या है। इसके अलावा कन्या पूजन के दिन कन्याओं को भेंट में कौन सी चीजें देने से मां दुर्गा प्रसन्न हो जाती है। लेकिन उससे पहले अगर आप भी चाहते हैं कि मां दुर्गा का आशीर्वाद आप पर और आपके परिवार पर सदैव बना रहे तो इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर ले और कमेंट बॉक्स में सच्चे दिल से जय मां दुर्गा जय माता रानी लिखकर अपनी हाजिरी जरूर लगाएं। तो चलिए प्रिय भक्तों, सबसे पहले जानते हैं कि इस साल 2024 में नवरात्रि की अष्टमी और नवमी कब है और कन्या पूजन का शुभ मुहूर्त क्या है। तो प्रिय भक्तों, आप सभी को बता दें कि इस साल शारदीय नवरात्रि की महाअष्टमी 11 अक्टूबर 2024 को है। साथ ही इस दिन संधि पूजा भी की जाएगी। हिंदू पंचांग के अनुसार आश्विन शुक्ल पक्ष की अष्टमी तिथि 10 अक्टूबर 2024 को दोपहर बारह बजकर इकतीस मिनट से शुरू हो रही है, जो 11 अक्टूबर 2024 को दोपहर बारह बजकर छह मिनट पर समाप्त हो जाएगी। इसके बाद नवमी तिथि लग जाएगी। इस बार शारदीय नवरात्रि में सप्तमी और अष्टमी एक ही दिन है, जो 10 अक्टूबर को है।
शास्त्रों के अनुसार नवरात्रि में जब सप्तमी अष्टमी एक साथ एक ही दिन हो तो दुर्गाष्टमी का व्रत उस दिन नहीं करना चाहिए, इसे निषेध माना गया है। इसलिए इस साल 11 अक्टूबर 2024 को ही अष्टमी और नवमी दोनों मनाई जाएगी। यानी अष्टमी और नवमी पर व्रत रखने वाले 11 अक्टूबर को ही व्रत का पारण कर सकते हैं। जो लोग पूरे नवरात्रि व्रत नहीं रख पाते हैं वो अष्टमी और नवमी तिथि पर व्रत रखते हैं। वैदिक पंचांग के अनुसार इस बार नवरात्रि की अष्टमी और नवमी तिथि बेहद खास है, क्योंकि इस दिन एक या दो नहीं बल्कि तीन शुभ योग का संयोग बन रहा है। इस बार अष्टमी और नवमी तिथि एक ही दिन 11 अक्टूबर 2024 को पड़ रही है, जिससे इस दिन का महत्व अपने आप में और बढ़ गया है। इसी के साथ इस दिन रवि योग, सिद्धि योग और बुधादित्य राजयोग का भी निर्माण हो रहा है। हिंदू पंचांग के अनुसार करीब 50 वर्षों के बाद शारदीय नवरात्रि की महाअष्टमी के दिन सर्वार्थ सिद्धि योग और रवि योग जैसे शुभ संयोग बन रहे हैं। ग्रह गोचर की बात करें तो बुध और सूर्य मिलकर बुधादित्य राजयोग का भी निर्माण कर रहे हैं। इसके अलावा कन्या पूजन के दिन ब्रह्मा मुहूर्त सुबह चार बजकर इकतालीस मिनट से पाँच बजकर तीस मिनट तक है। इस दिन सुबह मां महागौरी और मां सिद्धिदात्री की पूजा करें। इस दौरान सुकर्मा योग बना रहेगा, परंतु सुबह में छह बजकर बीस मिनट से दस बजकर इकतालीस मिनट तक का समय पूजा के लिए शुभ है। वहीं सुबह दस बजकर इकतालीस मिनट से दोपहर बारह बजकर आठ मिनट के बीच राहुकाल है। इसके अलावा कन्या पूजन 2024 शुभ चौघड़िया मुहूर्त के बारे में बात करें तो चरसामान्य मुहूर्त सुबह छह बजकर बीस मिनट से सात बजकर सैंतालीस मिनट तक रहेगा। लाभोन्नति मुहूर्त सुबह सात बजकर सैंतालीस मिनट से नौ बजकर चौदह मिनट तक रहेगा। अमृत सर्वोत्तम मुहूर्त सुबह नौ बजकर चौदह मिनट से दस बजकर इकतालीस मिनट तक रहेगा। शुभोत्तम मुहूर्त दोपहर बारह बजकर आठ मिनट से एक बजकर चौंतीस मिनट तक रहेगा। फिर चरसामान्य मुहूर्त संध्या चार बजकर अट्ठाईस मिनट से पाँच बजकर पचपन मिनट तक रहेगा। वही शारदीय नवरात्रि 2024 व्रत पारण के बारे में बात करें तो इस साल शारदीय नवरात्रि व्रत का पारण आप कन्या पूजन के बाद कर सकते हैं।
हालांकि नवरात्रि व्रत के पारण के लिए सबसे उपयुक्त समय नवमी की समाप्ति के बाद माना जाता है, जब दशमी तिथि प्रारंभ हो। वही दशमी तिथि की बात करें तो दशमी तिथि का आरंभ 12 अक्टूबर प्रातः दस बजकर अट्ठावन मिनट पर होगा और इस तिथि का समापन 13 अक्टूबर 2024 प्रातः नौ बजकर आठ मिनट पर होगा। ऐसे में दशहरा यानी विजयदशमी 12 अक्टूबर 2024 को मनाई जाएगी। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार विजयदशमी के दिन श्रवण नक्षत्र का होना बहुत शुभ होता है और इस साल इसका संयोग बन रहा है। बता दें, श्रवण नक्षत्र 12 अक्टूबर को सुबह पाँच बजकर पच्चीस मिनट से प्रारंभ होकर 13 अक्टूबर को सुबह चार बजकर सत्ताईस मिनट पर समाप्त हो रहा है। आइए प्रिय भक्तों, अब जानते हैं कि Navratri कन्या पूजन के समय किस उम्र की कन्या की पूजा अर्चना करने से कौन से लाभ की प्राप्ति होती है। दो साल की कन्या की पूजा का फल बताया गया है कि दो साल की कन्या को कौमारी कहा जाता है। इनकी पूजा से दुख और दरिद्रता खत्म होती है। तीन साल की कन्या की पूजा का फल। तीन साल की कन्या को त्रिमूर्ति माना जाता है। त्रिमूर्ति के पूजन से धनधान्य का आगमन और परिवार का कल्याण होता है। चार साल की कन्या की पूजा का फल। चार साल की कन्या कल्याणी मानी जाती है। इनकी पूजा अर्चना करने से सुख समृद्धि मिलती है। पांच साल की कन्या की पूजा का फल। पांच साल की कन्या को रोहिणी माना गया है। इनके पूजन से रोग मुक्ति मिलती है। छह साल की कन्या की पूजा का फल। छह साल की कन्या कालिका होती है। इनकी पूजा से विद्या और राजयोग की प्राप्ति होती है। सात साल की कन्या की पूजा का फल। सात साल की कन्या को चंडिका माना जाता है। इनकी पूजा से ऐश्वर्य मिलता है। आठ साल की कन्या की पूजा का फल। आठ साल की कन्या शांभवी होती है। इनकी पूजा से लोकप्रियता प्राप्त होती है। नौ साल की कन्या की पूजा का फल। नौ साल की कन्या को दुर्गा कहा गया है। इनकी पूजा से शत्रु विजय और असाध्य कार्य सिद्ध होते हैं।
दस साल की कन्या की पूजा का फल। दस साल की कन्या सुभद्रा मानी जाती है। सुभद्रा के पूजन से मनोरथ पूर्ण होते हैं और सुख मिलता है। चलिए भक्तों, अब जानते हैं कि Navratri Kanya Pujan के समय कन्याओं को कौन सी चीजें अर्पित करने से सुख संपत्ति और धन ऐश्वर्य की प्राप्ति होती है और मां दुर्गा का आशीर्वाद प्राप्त होता है। नंबर एक, रिंगार। भक्तों, नवरात्र में कन्या भोज कराने के बाद आपको भेंट में कन्याओं को रिंगार की सामग्री जरूर देनी चाहिए, लेकिन आपको यह रिंगार सामग्री पहले माता को अर्पित करनी चाहिए और उसके बाद छोटी-छोटी कन्याओं में बांट देनी चाहिए। मान्यता है कि कन्याओं द्वारा ग्रहण की गई रिंगार सामग्री सीधे माता द्वारा स्वीकार कर ली जाती है, जिससे आपको मां दुर्गा की कृपा से शुभ फलों की प्राप्ति होती है। नंबर दो, चावल जीरा। परंपराओं के अनुसार कन्याओं को डोट जब विदा किया जाता है तो विदाई के समय उनको कोचा दिया जाता है। इस कोचे में चावल और गुड़ दिया जाता है। मान्यता है कि इससे आपके घर के धनधान्य में वृद्धि होती है। नवरात्र में भी आप कन्या भोज करें तो विदा करते समय कन्याओं को उपहार के साथ थोड़ा से चावल और जीरा भी जरूर देना चाहिए। इससे आपके घर में संपन्नता बढ़ती है। नंबर तीन, मिठाई। प्रिय भक्तों, कन्या भोज को करने के लिए आपको कम से कम एक मिठाई भी शामिल करनी चाहिए। अगर किसी वजह से आप मिष्ठान शामिल न कर सकें तो घर में साफ सुथरे ढंग से बनाया हुआ सूजी या फिर आटे का हलवा भी माता का भोग लगाकर कन्याओं को खिला सकते हैं। ऐसा करने से आपके गुरु ग्रह की मजबूती बढ़ती है और मां भगवती भी आपसे प्रसन्न होती हैं। नंबर चार, दक्षिणा। नवरात्र में कन्याओं को विदा करते समय आपको उन्हें दक्षिणा के स्वरूप कुछ रुपए पैसे भी जरूर देने चाहिए। ऐसा करने से मां लक्ष्मी आप पर प्रसन्न होती हैं और आपके भंडार भर देती हैं। आप हो सके तो कन्याओं को अपनी सामर्थ्य के अनुसार ग्यारह, इक्कीस या फिर इक्यावन रुपए देने चाहिए। अगर आप कन्याओं को दक्षिणा नहीं देते हैं तो कन्या पूजन पूर्ण नहीं माना जाता है और मां दुर्गा आपसे नाराज हो सकती है, जिससे आपको शुभ परिणाम की जगह अशुभ परिणाम देखने को मिल सकते हैं। नंबर पाँच, लाल वस्त्र। नवरात्र में आप कन्या भोज करें तो कन्याओं को उपहार के रूप में लाल वस्त्र देने का विशेष महत्व होता है। अगर किसी वजह से आप लाल वस्त्र देने में असमर्थ है तो सभी कन्याओं को लाल रंग की चुनरी दे सकते हैं।
लाल रंग को वृद्धि का प्रतीक माना जाता है और इसके साथ ही लाल रंग मां की पोशाक का रंग होने के कारण भी बेहद शुभ माना जाता है। वहीं लाल रंग के वस्त्र देने से आपका मंगल भी मजबूत होता है और आपके जीवन में सकारात्मक ऊर्जा का वास होता है, जिससे आपको शुभ फलों की प्राप्ति होती है। नंबर छः, मौसमी फल। नवरात्र का कन्या भोज करने में कन्याओं को कम से कम एक मौसमी फल जरूर देना चाहिए। माना जाता है कि नवरात्र में कन्याओं को फल देने से आपको आपके अच्छे कर्मों का फल कई गुना वापस होकर प्राप्त होता है। इसके अलावा फलों में सबसे शुभ केला और नारियल को माना जाता है। माना जाता है केला विष्णु जी का प्रिय फल है और नारियल यानी श्रीफल मां लक्ष्मी को प्रिय है। इन दोनों को ही दान करने से आपके घर की सुख समृद्धि में वृद्धि होती है। Number सात, स्टेशनरी किट। छोटी बच्चियों को आप स्टेशनरी किट भी गिफ्ट कर सकते हैं। यह उन्हें काफी पसंद आ सकता है। वह इसका प्रयोग रोज कर सकते हैं। आप इसमें copy, pencil, cutter, rubber, colour, geometry box इत्यादि दे सकते हैं। यह उन्हें काफी पसंद भी आएगा। नंबर आठ, खिलौना। घर पर आई बच्चियों को आप सिंगार का सामान देने के साथ आप छोटी-छोटी कन्याओं को खिलौने भी दे सकते हैं। यह उन्हें काफी पसंद भी आएगा। इसको देखकर उनका चेहरा खिल उठेगा। यह उनका काफी मनोरंजन करेगा। इससे कन्याएं खुश हो जाएंगी और आपको मां दुर्गा का आशीर्वाद प्राप्त होगा। नंबर नौ, खीर। कन्या भोज के लिए खीर का भोग लगाना शुभ माना जाता है। चावल, दूध, चीनी और ड्राई फ्रूट्स से बनी ये खीर खाने में बेहद स्वादिष्ट लगती है। ऐसी मान्यता है कि खीर माता रानी के मनपसंद पकवानों में से एक है। अगर आप छोटी-छोटी कन्याओं को कन्या पूजन में खीर खिलाते हैं तो आपको मां दुर्गा की विशेष कृपा प्राप्त होती है। नंबर दस, हलवा पूरी काला चना। नवरात्रि में माता रानी को हलवा पूरी के साथ काले चनों का भोग जरूर लगाया जाता है। यह माता रानी का पसंदीदा भोजन माना जाता है। काले चनों को बिना प्याज लहसुन के सूखा पकाया जाता है और इसे पूरी के साथ खाने का मजा ही कुछ और होता है। इसके साथ रवे का हलवा इसके स्वाद में चार चांद लगाता है। आप कन्या पूजन में हलवा, पूरी और काले चनों का भोग भी लगा सकते हैं।
बता दें कि ऐसा माना जाता है कि काले चनों के बिना माता का भोग पूरा नहीं होता है। तो प्रिय भक्तों, यही था आज की वीडियो में। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करें और आपके अपने चैनल Rangila baba official को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर सेट कर ले ताकि आपको हमारी आने वाली हर एक न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।